नमस्कार किसान भाइयों किसान भाइयों, आज के समय में थ्रिप्स को कंट्रोल करना बहुत ही बड़ी सरदर्द बन चुका है। ये आसानी से कंट्रोल नहीं हो पाता है, क्योंकि आज के समय में थ्रिप्स के बहुत सारे वेरिएंट्स आ चुके हैं, यानी बहुत सारे प्रजाति के थ्रिप्स आज के समय में हमारे फ़सलों सब्जियों में अटैक कर रहा है। और तो और जिन दवाइयों से पहले thrips control भी हो जाते थे, वो दवाई भी आज के समय में थ्रिप्स को कंट्रोल करने में उतना सक्षम नहीं रहा है, क्योंकि उन दवाइयों के प्रति थ्रिप्स रेजिस्टेंस क्रिएट कर चुका है, यानी सहनशीलता। और ऐसे में आपको थ्रिप्स को कंट्रोल करने के लिए जरूरत पड़ेगा एक एडवांस और इफेक्टिव कॉम्बिनेशन। और वो एडवांस और इफेक्टिव कॉम्बिनेशन आपको इस वीडियो में मैं डिटेल में समझाऊँगा और बताऊँगा, जिससे आप बहुत ही आसानी से थ्रिप्स को जड़ से कंट्रोल कर सकते हो, चाहे black thrips हो या येलो थ्रिप्स हो, कोई भी थ्रिप्स हो, आप उसे आसानी से कंट्रोल कर पाओगे, जो कॉम्बिनेशन आज मैं आपको बताने वाला हूँ। इसीलिए इस वीडियो को बिना स्किप किए पूरे ध्यान से देखिए और समझिए, क्योंकि अगर आप इस वीडियो को आधा अधूरा देखेंगे तो आपको आगे चल के थ्रिप्स को कंट्रोल करने में बहुत ही ज़्यादा मुश्किलों का सामना करना पड़ेगा। और ऐसा भी हो सकता है कि आप थ्रिप्स को कंट्रोल ही नहीं कर पा रहे हैं और आपकी फसल पूरी तरह से बर्बाद हो रहा है। तो इसीलिए बिना स्किप किए पूरे ध्यान से देखिए और समझिए। और अगर आप किसी तरह के सब्जियों की खेती करते हैं तब तो आपको ये वीडियो जरूर से जरूर देखनी चाहिए। तो किसान भाइयों, थ्रिप्स को कंट्रोल करने के लिए सबसे पहले जो जरूरी है वो है इसके अटैक को आइडेंटिफाई करना कि हाँ, हमारे पौधों में, पत्तियों में थ्रिप्स का ही अटैक हुआ है। और इसके बाद दूसरा जो सबसे ज़्यादा जरूरी है वो है इसके लाइफ साइकिल को समझना, क्योंकि अगर आपने इन दोनों चीज़ों को अच्छे से समझ लिया तो आप बहुत ही आसानी से थ्रिप्स को कंट्रोल कर पाओगे, या फिर यूं कहे कि थ्रिप्स को कंट्रोल करने में आपको बहुत ही ज़्यादा आसानी होगी। तो इसीलिए सबसे पहले समझते हैं कि थ्रिप्स के अटैक को आइडेंटिफाई कैसे करें। तो देखो, जब भी पत्ते ऊपर की तरफ मुड़ने लगे, सिकुड़ने लगे, उबर खाबर ऊपर की तरफ मुड़ने लगे, तो आपको समझ लेना है कि आपके पौधों में थ्रिप्स का अटैक हो चुका है। और ये हमेशा पहले पौधे की नई पत्तियों पे, कोमल पत्तियों पे ही अटैक करता है, फिर बाद में धीरे-धीरे पुराने पत्तियों पे भी अटैक कर देता है, यहाँ तक कि फलों को भी ये नहीं छोड़ता। इसके बाद दूसरा जो तरीका है थ्रिप्स के अटैक को आइडेंटिफाई करने का, वो ये है कि जिन डालियों पे आपको लगे कि थ्रिप्स का अटैक हुआ है, उन डालियों को तोड़ के मोबाइल के स्क्रीन पे या आप व्हाइट पेपर पे अगर झटक के देखेंगे तो उससे भी आपको पता चल जाएगा कि आपके पौधों में थ्रिप्स का अटैक हुआ कि नहीं, क्योंकि जब भी आप झटकेंगे तो जो थ्रिप्स होंगे छोटे-छोटे वो व्हाइट पेपर पे आपको साफ देखने को मिल जाएगा। और एक बात जिन्हें नहीं पता उन्हें बता दूं कि थ्रिप्स के अटैक से पौधे की ग्रोथ अचानक से रुक जाती है, पौधों में नई फल फूल इवन डालियाँ भी आना रुक जाती है, जिस वजह से उपज में तेजी से गिरावट आती है। और जो फल फ्रूट्स पौधों में लगते भी हैं उन्हें भी थ्रिप्स अटैक करके खराब कर देते हैं, जिस वजह से हमें बहुत ही ज़्यादा नुकसान का सामना करना पड़ता है। और तो और ये हमारे फसलों सब्जियों में तरह-तरह के वायरस को भी फैलाता है। तो उम्मीद है कि आप यहाँ तक अच्छे से समझ गए होंगे। अब समझते हैं इस थ्रिप्स का लाइफ साइकिल कैसा है, यानी इसकी जीवन चक्र कैसा है। तो देखो, थ्रिप्स की लाइफ साइकिल तीन चरणों में होता है, अंडे, नीफ और अडल्ट। और इनकी ये लाइफ साइकिल दो से तीन हफ्तों में दोबारा स्टार्ट होती है। मतलब अंडे से नीफ निकलती है, नीफ से थ्रिप्स निकलती है, थ्रिप्स फिर वापस अंडे देते हैं और अंडे से फिर इनकी लाइफ साइकिल दोबारा से स्टार्ट हो जाती है। और ये इसी तरह से चलता रहता है। और इनकी ये लाइफ साइकिल वेदर यानी पर्यावरण, एंड थ्रिप्स के वेरिएंट्स यानी प्रजाति पे भी डिपेंड करता है। तो ये बात भी आप समझ लीजिए और अपने ध्यान में रखिएगा। अब बात करते हैं वीडियो में सबसे ज़रूरी उस कॉम्बिनेशन के बारे में जिसके इस्तेमाल से आपको आसानी से थ्रिप्स से छुटकारा मिल जाएगा। लेकिन उससे पहले कहना चाहूँगा कि अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बगल वाली बेल की घंटी भी दबा लीजिए ताकि आपको इसी तरह के खेती से जुड़ी वीडियोज़ मिलती रहे। और अगर आपके मन में किसी भी तरह का कोई भी सवाल या सुझाव हो तो नीचे कमेंट करके जरूर बताइए। अब वीडियो में वापस आते हैं और बात करते हैं इस कॉम्बिनेशन के बारे में। तो देखो, ये कॉम्बिनेशन आपको थ्रिप्स पे तो 100% कंट्रोल देगा ही, क्योंकि थ्रिप्स ही हमारा मेजर टारगेट है। लेकिन इसके साथ साथ भी ये आपको बहुत सारे अन्य रसचूसक कीट जैसे माइट्स वगैरह होते हैं और इल्लियों से भी बचा के रखने में मदद करेगा। अब अगर बात करें कि ये कॉम्बिनेशन कौन-कौन से फसलों पे चलेगा, तो देखो ये कॉम्बिनेशन सभी तरह के फसलों सब्जियों पे चलेगा। यहाँ तक कि बागबानी पेड़ पौधों पे भी आप इसका स्प्रे कर सकते हैं, चाहे गन्ना हो, मक्का हो, लौकी हो, कद्दू हो, करेला हो, टमाटर हो, बैगन हो, मिर्च हो, यहाँ तक कि अनार हो, अंगूर हो, कुछ भी हो, किसी भी तरह के पौधों पे आप इस कॉम्बिनेशन को स्प्रे बेझिझक कर सकते हैं। तो इस कॉम्बिनेशन में आपको क्या-क्या लेना है, तो सबसे पहले आपको लेना है नीम ऑयल, कम से कम 10,000 से 20,000 ppm वाला, 200 ml लेना है 200 लीटर पानी के लिए। इसके साथ दूसरा जो लेना है वो आप एक्सपोनस या डेलीगेट में से कोई एक ले सकते हैं। मैं यहाँ एक्सपोनस को लेके चलता हूँ। तो आपको एक्सपोनस लेना है 200 लीटर पानी में 34 से 35 ml। इसके बाद इसी कॉम्बिनेशन में आपको जो मिलाना है वो है अबासिन। इसमें आपको अबामेक्टिन एक दशमलव नौ परसेंट इसी फॉर्म में देखने को मिल जाएगा। इसकी आपको डोज लेना है 100 एम एल 200 लीटर पानी के लिए। इसके बाद आपको इसी कॉम्बिनेशन में एक एनपीके भी जरूर ऐड करना चाहिए। एनपीके कौन सा लेना है, तो आप बारह चालीस तेरह, जीरो बावन चौंतीस, बारह इकसठ में से कोई भी एक एनपीके ले सकते हैं 500 ग्राम 200 लीटर पानी के हिसाब से। अभी आपके मन में एक सवाल आ रहा होगा कि थ्रिप्स को कंट्रोल करने के लिए एनपीके का क्या काम है। तो देखो, जब भी थ्रिप्स हमारे पौधों में अटैक करती है तो वो हमारे पौधों में से जो भी न्यूट्रिशंस, मिनरल्स वगैरह मौजूद रहता है पौधों में, उसे चूस के खाती है, जिस वजह से पौधे कमजोर हो जाती है। और ऐसे समय में अगर आप किसी भी तरह के रासायनिक सार का या पेस्टिसाइड या insecticide का स्प्रे या प्रयोग करते हैं अपने फसलों सब्जियों में, तो आप अगर उसके साथ एक एनपीके ऐड कर देते हैं तो आपके पौधों में जो है एनपीके के वजह से एक अलग तरह की ऊर्जा, एक ताकत, एक एनर्जी सी आ जाएगा और ये आपके पौधों के लिए, आपके फसलों के लिए बेहतर साबित होगा। तो इसीलिए आप कोशिश करिए कि आप इस कॉम्बिनेशन में एक कम से कम एनपीके भी ऐड कर पाए, चाहे आप बारह चालीस तेरह लें, चाहे जीरो बावन चौंतीस ले, चाहे बारह इकसठ ले। एक बार मैं फिर से बता देता हूँ आपको इस कॉम्बिनेशन में क्या-क्या लेना है। तो आपको सबसे पहले लेना है नीम ऑयल, कम से कम दस हज़ार से बीस हज़ार पीपीएम वाला, 200 एम एल 200 लीटर पानी में। उसके बाद दूसरा आपको लेना है एक्सपोनस, ये आपको 34 से 35 एम एल लेना है 200 लीटर पानी में। उसके बाद तीसरा जो आपको लेना है वो है अबासिन, ये आपको 100 एमएल लेना है 200 लीटर पानी के लिए। उसके बाद चौथा जो आपको लेना है वो है कोई एक एनपीके। और इन चारों का कॉम्बिनेशन अच्छे से घोल बना के अगर आप अपने फसलों सब्जियों में स्प्रे करते हैं तो आपको बहुत ही शानदार रिजल्ट देखने को मिल जाएगा और बहुत ही आसानी से आप इससे थ्रिप्स को भी कंट्रोल कर पाओगे। और इसी कॉम्बिनेशन से आप थ्रिप्स के साथ साथ और भी कई तरह के अन्य कीटों को भी कंट्रोल कर पाओगे। और सबसे अच्छी बात तो ये है कि आप इस कॉम्बिनेशन को किसी भी स्टेज में स्प्रे कर सकते हो, चाहे फ्लावरिंग की स्टेज ही क्यों ना हो, क्योंकि इस कॉम्बिनेशन से फ्लावर ड्रॉपिंग की समस्या भी आपको देखने को नहीं मिलेगा। सिर्फ आपको तेज धूप में इसे स्प्रे करने से बचना होगा, मतलब आप इसे शाम के टाइम अगर स्प्रे करेंगे तो आपको ज़्यादा अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा। अब अगर बात करें कि इसका दूसरा स्प्रे कितने दिन बाद कर सकते हैं, तो देखो ये डिपेंड करता है आपके फसलों में थ्रिप्स का अटैक कितने मात्रा में हो चुका है। अगर ये थ्रिप्स का अटैक आपके फसलों में शुरुआती दिनों में है तो आप इसका दूसरा स्प्रे 18 से 20 दिन बाद कर सकते हैं। और अगर ये मीडियम स्टेज में है तो आप इसका स्प्रे 10 से 12 दिन बाद दूसरा स्प्रे कर सकते हैं। और अगर बहुत ही ज़्यादा थ्रिप्स का अटैक हो चुका है तो आप इसे 6 से 8 दिन के अंतराल में ही इसका दूसरा स्प्रे ले सकते हैं। और अगर आपके फसलों सब्जियों में व्हाइट फ्लाई का अटैक हो चुका है, उसे कैसे कंट्रोल करना है, तो आप यहाँ क्लिक करके इस वीडियो को देख सकते हैं। इस वीडियो में अच्छे से डिटेल में सब कुछ समझाया है, तो यहाँ क्लिक करिए, मिलेंगे इसी वीडियो में।